हाई गाइस वालकूम बैक आप सभी का अपने चैनल पे बहुत ज़्यादा स्वागत है आज किस वीडियो में हम बात करेंगे आइफोन 7 की लॉक स्क्रीन से हम कोई भी अप्लिकेशन को कैसे लॉंच कर सकते हैं अगर आप यूज करें हो 15.7.8 के नई अपडेट को अपने करने के लिए आपको शॉटकर्स की आपको इंस्टॉल करना है अगर आपके आइफोन में यह एप अवेलबल नहीं है तो आपको एप स्टोर को उपन करके इसको इंस्टॉल करना है उसके बाद इस अप्लिकेशन को उपन कर लेंगे तो यहां पर आपको सबसे पहले प्लस क पर टैप करके आपको यहां पर open app का एक option देखने को मिलेगा open app की उपर आपने टैप करना है और यहां पर आपको application को select कर लेना है जैसे कि मान लो कि मैंने अपने और कोई application को select करना है जैसे कि music की application बबिचिक करना का तो यहां पर पर करती नालए और आपका यह शौटक heh के हैं यहां पर पर उपर जया सकते हो जैसे की बबढ़ी से की जैसे प्र कुरी। निया है अपर निया को आपलिकेशय छोटकर एकम काने करके यहां पर नी जान का है बटन खुकत करना के इस तरह से आपने अपनी अप्लिकेशन को स्लेट करना है जो आप अपने आइफोन के लॉक स्क्रीन से ओपन करना जाते हो उसके बाद आपको सेटिंग्स को ओपन करना है सेटिंग्स की उपर टैप करना है टच में जाएंगे और यहां पर आपको सेशिव टच की उपर टैप करना है Single tap के उपर tap करनेंगे और यहां पर आपको अपनी शॉर्ट कट को स्लेघ करना है अदये और है ओपने आयान मुजिक उसके बाद आपको बैक बार बटन की उपर करना है और यहां पर डबल-डब ऑप के उपर टाप करना है और यहां पर आपको अपनी दूसरी application को select कर लिना है जैसे कि open आपने आइफोन के उपर उसके बाद ड्रेक्ट लिए आप लॉंच कर सकते उपनी किसी भी अप्लिकेशन को कुछ इस तरह से यहां पर आपको देख सकते हो मैं यहां पर सिंप्ली डबल टैप करना है और मेरी जो इंस्टाग्राम की अपलिकेशन है वो यहां पर उपन हो जा वाचिंग